दोस्तों नमस्कार, मुद्दे की बात में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की चर्चा में हमारा जो मुद्दा है वो है नवी मुंबई चुनाव। नवी मुंबई चुनाव इसलिए क्योंकि सरकार ने फिर से एक बार चुनाव को आगे कुछ महीनों के लिए टाल दिया है, जबकि पूरी तैयारी लगभग हो चुकी थी। इस पर आज हम इस मुद्दे की बात में चर्चा करेंगे और हमारे साथ आज इस कार्यक्रम में खासतौर पर चर्चा के लिए मौजूद हैं बीजेपी के जिला महामंत्री और state I T head Satish Nikam साहब। निकम साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, सवाल सबसे पहले यही पूछना चाहेंगे कि पूरी तैयारी चुनाव की हो चुकी थी, नवी मुंबई महानगर पालिका चुनाव के प्रभाग रचना की घोषणा हो गई, अब ये उम्मीद की जा रही थी कि अप्रैल में चुनाव होगा और तभी सरकार ने इसको कुछ दिनों के लिए टाल दिया। आप इसे किस तरह से देखते हैं?
मुझे लगता है सुधीर जी, हम इस विषय पर कम से कम तीन चार बार चर्चा कर चुके हैं और पहले दिन से मेरा ये मानना है कि ये जो महाविकास आघाड़ी की जो सरकार बैठी है महाराष्ट्र में, आप देखेंगे कि शुरू से कुछ न कुछ बहाने ढूंढकर इनको महाराष्ट्र में कोई चुनाव करना नहीं है। इसके पीछे के कारण भी आ, काफी आ, मतलब अभी हम तो राजकीय क्षेत्र में काम करते हैं, आप पत्रकार हैं, हम दोनों बैठकर समझ सकते हैं, लेकिन अभी जनता भी जानने लगी है कि ये लोग कितने दूर भाग रहे चुनाव से। यानी एक कुछ दिन पहले इन्होंने नगर पंचायत के चुनाव करने की छेड़ छेड़खानी की और उसके बाद तो ये मतलब खास करके शिवसेना के मुख्यमंत्री है तो शिवसेना तो पूरी धस गई, क्योंकि ऐसे कभी महाराष्ट्र के इतिहास में हुआ नहीं कि जिस पार्टी का मुख्यमंत्री बैठा है, नगर पंचायत के चुनाव ने क्या नतीजा दिया।
हाँ,
तो जो विरोधी पार्टी है, विरोधी पक्ष है भारतीय जनता पार्टी, अकेली लड़ रही है, उसको जनता ने एक नंबर पे बिठाया। यानी एक हजार आठ सौ दो सीट में से तीन सौ नब्बे सीट ये बीजेपी को मिले हैं, और जो पार्टी का मुख्यमंत्री बैठा है उसको दो दो सौ अठहत्तर यानी लगभग डेढ़ सौ सीट शिवसेना की कम हो गई और भाजपा की लगभग सवा सौ सीट बढ़ गई।
बीजेपी को मिले, हाँ।
यानी विरोधी पार्टी का काम ये जनता को ज्यादा पसंद आ रहा है सत्ताधारी पार्टी से, और ये रुझान जो आ रहे हैं ना, इस रुझान से ये महाविकास आघाड़ी सरकार जो है वो डरी हुई है और डर इस डर के कारण आगे कोई चुनाव लेंगे तो हमारा जो ग्राफ है वो नीचे जाते जा रहा है, हमारे कार्यकर्ता इससे उदास होंगे, हमारे नेता इससे नाराज होंगे।
हाँ।
इसके चलते चुनाव में जाने की इस सरकार की कोई हिम्मत नहीं, शिवसेना के मुख्यमंत्री की तो बिल्कुल हिम्मत नहीं। ये मेरा पहले दिन से दावा है।
अभी आघाड़ी सरकार का कहना है कि ये चुनाव है इसलिए टालने की टाला गया है क्योंकि ओबीसी का आरक्षण जो है बीच में एक बड़ा पेंच बन गया है।
सर, आपने अगर ओबीसी आरक्षण का आ, सही अभ्यास किया होगा तो अभी जो चार दिन पहले भी माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जो ऑर्डर आया है, उसमें भी सीधे सीधे ये बताया गया है कि क्योंकि हमें इंपेरिकल डेटा सरकार से सही मायने में नहीं मिल रहा है, इसके कारण ये हमें जबरदस्ती करनी पड़ रही है।
हाँ, हाँ। हाँ,
यानी इंपेरिकल डेटा कलेक्ट करना ये कोई बड़ी बात नहीं है। इस सरकार के लिए खाली दो या तीन महीने का काम है। अगर प्रॉपर आयोग स्थापित कर लेते हैं, उस प्रॉपर आयोग को प्रॉपर लोग देते हैं, टेक्निकल लोग आज मार्केट में उपलब्ध है, जानकार लोग उपलब्ध है, उनको सही अगर आप रोल देते हैं, उनको जितना फंड चाहिए, यानी साढ़े चार सौ करोड़ का बजट बनाया था ओ बी सी आयोग का इंपेरिकल डेटा बनाने के लिए, और इन्होंने महाराष्ट्र सरकार ने आयोग को दिए कितने, पांच करोड़ रुपए।
हम्म हम्म हम्म
उस आयोग के जो सदस्य है उन्होंने ऑन ऑन एयर स्टेटमेंट दिया हुआ है कि इस सरकार को ये आयोग का काम ही करने देना नहीं है।
हम्म
और जो कागजात सर्वोच्च न्यायालय में सबमिट किए इन्होंने, वो भी इतने फॉल्टी है कि माननीय न्यायालय ने तो इसको रबिश इस प्रकार के शब्द प्रयोग एक सरकार के लिए किया हुआ है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
और इसके चलते गुस्से में आकर माननीय न्यायालय ने बोला है कि कोई वो सब गया भाड़ में, आप चुनाव ले लो, इस तरीके का वाक्य प्रयोग उसमें किया हुआ है।
हम्म
तो ये सरकार जितनी बार न्यायालय में गई है उतनी बार न्यायालय ने इनको चपराक लगाई है और फिर भी ये सुधर नहीं रहे हैं, उनको सुधरना नहीं है।
आपकी पार्टी ने कुछ जगहों का, कुछ दस गांवों का एम्पेरिकल डेटा उन्होंने पांच दिनों में शायद बना के दिया। उसका आपकी पार्टी का कहना है कि अगर निजी तौर पर तैयार किया जा सकता है तो फिर सरकार अपनी मशीनरी लेके क्यों नहीं कर सकती?
बिल्कुल सुधीर जी, मैं वही बता रहा हूं कि आए दिन ये सरकार का जो उद्देश्य है सत्ता में बैठने का, वो उद्देश्य कुछ अलग है। इन्होंने लोकशाही को पूरी तरह ध्वस्त कर दिया है। अगर खुले दिल से इनको कुछ करना है तो करने के लिए बहुत सारी बातें हैं, लेकिन इनको कुछ करना नहीं है। इनके जो मोटिव है वो बिल्कुल अलग है। और जिस तरीके से इनके तीन मंत्री अभी सीधे सीधे कानून के दायरे में आ गए हैं, दो लोगों का तो इस्तीफा हो गया, एक मंत्री दो मंत्री जेल में है।
एक जेल में है।
इनके अधिकारी जो जिन्होंने जिनको इन्होंने लेकर आए थे बड़े जोर शोर से, वो अधिकारी जेल में है, उनकी भी पूछताछ हो रही है। जिस तरीके से मतलब अभी इनके स्थायी समिति के अध्यक्ष मुंबई के, इनके घर में जो घबाड़ मिला है पैसे का, वो मामले सारे, और उनके सारे एसोसिएट्स यानी शिरडी संस्थान के सदस्य के घर में घबाड़ मिला है, तो ये सारी चीजें अभी धीरे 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 बाहर आ रही है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
और इनका सत्ता में बैठने का उद्देश्य क्या है ये जनता के सामने एकदम स्पष्ट रूप से आने लगा है। मुझे तो कई बार ऐसे लगने लगा है कि ये लोग सरकार में सत्ता में बैठे हुए हैं, और जैसे कहते हैं ना कि महाभारत में प्रभु श्री कृष्ण ने बताया था कि शिशुपाल का वध तभी होगा जब उसके सौ अपराध पूरे हो गए।
पूरे होंगे।
तो कल परसों ही मुझे किसी ने एक यादी भेजी हुई कि सरकार ने कितने अपराध किए हैं, तो वो शायद सेवेंटी नाइन उनासी के आसपास अभी यादी हुई है।
हम्म
तो अभी हाँ इक्कीस बीस अपराध बाकी है, और हम अभी कलयुग के दौर से गुजर रहे हैं, तो शायद ये एक रेशियो भी अस्सी तक आके ही खत्म होगा, क्योंकि जिस तरीके से इन्होंने बेशर्मी से नवाब मलिक का राजीनामा हम या इस्तीफा नहीं लेंगे, ये जो स्टैंड लिया है इस सरकार ने, मुख्यमंत्री और माननीय शरद पवार जी ने, तो मुझे लगता है कि सौ अपराध तक भी रुकने की जरूरत नहीं है, अस्सी में ही इनका मामला निपट जाएगा।
मतलब अभी बीस बाकी है। हम्म हम्म लेकिन आ, आज तो आज तो आपकी पार्टी ने, आप लोगों ने हल्ला मचाया आजाद मैदान में कि नवाब मलिक को हटाओ महाराष्ट्र बचाओ।
सर आज
क्या एक नवाब मलिक के हटने से महाराष्ट्र बच जाएगा?
सवाल सिर्फ नवाब मलिक का नहीं है साहब, आप समझिए बात को कि पिछले ढाई साल में इस सरकार ने ऐसी ऐसी चीजें की है, यानी कोविड तो पूरे दुनिया में विश्व भर में हुआ, लेकिन कोविड से बचने के लिए जो इंतजाम करने थे वो इंतजाम सारे राज्यों ने मिलकर किए।
हम्म हम्म
महाराष्ट्र ने ये इंतजाम करने में कहीं ना कहीं कमी रही, ये बात तो खुली है।
हम्म
इसके लिए महाराष्ट्र का डेथ रेशियो अट्ठाईस परसेंट है, यानी पूरे देश में पांच लाख चौदह हजार डेथ हुए, उसमें से एक लाख चौवालीस हजार अकेले महाराष्ट्र में हुए।
महाराष्ट्र में हुआ, बिल्कुल।
तो आप क्या डंका पीट रहे हैं? और कोविड के दरमियान इतने भ्रष्टाचार हुए और इतने मामले अभी आगे आ रहे हैं कि इनको बिल्कुल इस बात को हजम करना मुश्किल हो रहा है। और इसके लिए हमारे नेता किरीट सोमैया जी जब पुणे में कोविड के घोटाले निकालने गए तो उनके ऊपर हमला करने तक इनकी नौबत आ गई, और शिवसेना के सारे लोग पहले से जाके महानगर पालिका के बिल्डिंग में बैठे थे और अंदर से आकर उन्होंने जिस तरीके से हमला किया है पूरे देश ने देखा है। यानी कहीं ना कहीं इन लोगों का अभी जो एक कहते हैं ना कि मर्यादाओं का उल्लंघन, ये मर्यादा का उल्लंघन करने तक इनकी हद पहुंच गई है और आगे आगे ये और भी बहुत सारी घटिया चीजें करने के पीछे लगेंगे।
आपने आपने कहा कि इसमें सबसे ज्यादा फेल रहा है कोविड मैनेजमेंट में महाराष्ट्र राज्य। मुख्यमंत्री दावा करते हैं कि सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री के तौर पर पूरे देश में उनकी छवि बन गई है। एक तरफ फेलियर और दूसरी तरफ लोकप्रिय मुख्यमंत्री की छवि, ये क्या विरोधाभास है?
सर एक बात इन्होंने बहुत अच्छी की है, यानी इस सरकार ने आने के बाद एक बात बहुत अच्छी की है और वो है इनका पी आर।
हम्म
तो पी आर में ये लोग बहुत पैसा खर्चा कर रहे हैं, बहुत सारी एजेंसीज लगा रहे हैं, बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीजें के बोलने के लिए कह रहे हैं, लेकिन साहब ऐसा है ना कि ये जनता अभी मूर्ख नहीं बनेगी, जनता समझ रही है अगर मेरे घर का व्यक्ति इसलिए गया है क्योंकि उसको आई सी यू नहीं मिला, उसको रेमडेसिविर इंजेक्शन नहीं मिला, उसको ऑक्सीजन नहीं मिली है, तो इसका कहीं ना कहीं ठिकरा ये इस सरकार के ऊपर निश्चित ही फूटने वाला है।
हम्म हम्म हम्म
और हमने देखा है प्रकार की कैसे कैसे गाड़ी में, पेड़ के नीचे, अस्पताल के कंपाउंड में लोगों ने अपनी जान गंवाई है, अपने प्रियजनों की जान गंवाई है, ये लोगों ने सामने से देखा हुआ है। और जिसका अपना गया है वो तो कभी इस सरकार को आगे जाकर चुनेगा नहीं, इनको साथ देगा नहीं, ये तो पक्का है।
एक मैं चुनाव पर दोबारा आ रहा हूं क्योंकि हाई कोर्ट ने एक निर्देश दिया था और उस निर्देश में यह लिखा गया था कि मई महीने के पहले चुनाव हो जाने चाहिए। जहां जहां जो पेंडिंग चुनाव है जिनमें काफी वक्त गुजर चुका है उसको मई तक कंप्लीट कराने का निर्देश दिया गया था।
सरकार उसी लिहाज से तैयारी भी कर रही थी, लेकिन अब अचानक सब कुछ ठप हो गया है। दिख रहा है साफ तौर पर कि कहीं ये चुनाव छह महीने आगे जा सकता, हो सकता है दो हज़ार तेईस में चुनाव हो। आपको क्या लग रहा है, आखिर सरकार अपनी बेइज्जती क्यों करवा रही है? जैसा कि आप लोग आरोप लगा रहे हैं कि सरकार चुनाव से भाग रही है, आखिर सरकार अपनी इंसल्ट कराने के पीछे क्यों पड़ी है? क्या ऐसी बड़ी मजबूरी है जिसकी वजह से महाविकास आघाड़ी सरकार नहीं चाहती कि जल्दी चुनाव हो?
आपने ये शब्द बहुत सही आ, कहा, मजबूरी।
हम्म
महाविकास आघाड़ी का गठबंधन जिस तरीके से हुआ है उसको अगर हम समझे तो एक जगह कांग्रेस है जो एक तरीके से राष्ट्रीय पार्टी है, दूसरी जगह कांग्रेस का विरोध करके बाहर निकली हुई राष्ट्रवादी कांग्रेस है, जिन्होंने अपने स्थापना के समय में कांग्रेस के साथ से विलग होकर अपना एक अलग अस्तित्व बनाने की कोशिश की।
हम्म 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 राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, हाँ। हम्म हम्म
और तीसरा है शिवसेना, जिन्होंने अपने सारे उम्र में, सारे कार्यकाल में इन दो पार्टियों का घना विरोध किया हुआ है और ये तीन साथ में बैठे हैं, यही चीज हजम नहीं हो रही है।
हम्म हम्म
लेकिन उनकी मजबूरी है, मजबूरी ये है कि सत्ता के आ, क्या बोलते हैं, आ, सत्ता का सुख अगर भोगना है ना तो सारी बातों को बाहर रख दो, दरकिनार कर दो और सत्ता का उपभोग करो।
दरकिनार किया गया है। हम्म हम्म
तो ये सारी चीजों से सत्ता तो आप सत्ता का तो सुख ले पाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपका जो नीचे का कार्यकर्ता है ना वो डिस्टर्ब हुआ है, उसके नीचे जो जनता है वो डिस्टर्ब हो गई है। कार्यकर्ता डिस्टर्ब हुआ है क्योंकि महाविकास आघाड़ी अगर इकट्ठा इन चुनावों के को सामना करे तो एक दूसरे के पर निकालने पड़ेंगे जो ऊपर बैठे वाले लोगों को मान्य नहीं है, और अगर अलग अलग चुनना है तो को, किसको कहाँ सफलता मिले, यानी जो नगर पंचायत के चुनाव में हालत हुई है वैसी हालत और होने की गुंजाइश है।
हम्म
तो ये झगड़े निपटने में फिर ऊपर वालों का समय न व्यस्त हो, क्योंकि उनकी प्रायोरिटी कुछ और चल रही है जिसमें वो लगे हुए हैं और चौबीस घंटे उनको कम पड़ रहे हैं, तो वो सारे व्यस्त कार्य का उनका कलाप जो चल रहा है उससे बाहर निकलकर क्यों इसमें झमेले में पड़े।
हम्म
इसके चलते ही ये सारा चीज जो आपने बताया ना, ये एक स्क्रिप्टेड तरीके से चल रहा है। यानी आप देखेंगे कि नवी मुंबई शहर का प्रशासक बैठकर अभी दो साल पूरे होंगे पांच मई को, ठीक है ना।
दो साल पूरे होने, बिल्कुल। हम्म हम्म
तो दो साल में ठीक है, हम समझ सकते हैं कि भाई कोरोना था या दूसरी वेव, तीसरी वेव, ये सारी चीजों को हम समझ लेंगे, लेकिन इनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये चीज पहले से ही थी कि क्योंकि इनको दिखाना है कि हम चुनाव लेने के करीब पहुंचे हैं, तो ये सारी प्रक्रिया नवी मुंबई महानगर पालिका और चुनाव आयोग को लेकर इन्होंने पूरी करने के लिए पूरा छूट दे दी।
और फिर ओबीसी का मुद्दा बनाकर अभी इन्होंने मध्य प्रदेश में आ, कुछ देर पहले जो निर्णय हुआ था उसका दाखला देकर इस तरीके का निर्णय किया है कि प्रभाग रचना और उसका आरक्षण, इसके अधिकार पूर्णतः राज्य सरकार के पास होंगे, नहीं रहेंगे, उनके अधिकार निकाल लिए हैं।
हाँ। हम्म हम्म निर्वाचन विभाग के पास नहीं रहेंगे। हम्म
तो ये चीज तो ये लोग चार महीना छह महीने पहले भी कर सकते थे।
हम्म हम्म
जितना पैसा, जितनी एनर्जी इस सारे चीजों में अधिकारियों की और चुनाव आयोग की लगी है वो तो बचा सकते थे।
हम्म
लेकिन इनको पता है कि भाई उस समय ये करते तो कोर्ट में जा वापस लोग जाते थे और फिर तमाशा होता था। अभी करेंगे तो दो तीन महीने में फिर ये कोर्ट में जाना और उसका निर्णय आना, तब तक बारिश आ जाएगी।
हम्म
बारिश में तो कोई चुनाव अपने यहाँ होते नहीं है, यानी वो चार महीने निकल गए, जैसे तैसे अक्टूबर तक समय खींच लिया, बस।
हम्म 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 मतलब दिवाली तक चुनाव जाना है।
तो दिवाली तक दिवाली मनाकर फिर ये शांत बैठेंगे, ऐसा दिखता है।
मैं एक चीज आपसे जानना चाहता हूं कि जिस सिस्टम को महाराष्ट्र सरकार अडॉप्ट करना चाहती है, जैसा आपने जिक्र किया कि मध्य प्रदेश में निर्वाचन आयोग से अधिकार सरकार राज्य सरकार के पास ओबीसी के आ गए, ये जरा हमारे दर्शकों के लिए समझाइए कि एक्चुअली वो फार्मूला क्या है जिसके आधार पर सुप्रीम कोर्ट में फटकार खाने के बाद राज्य सरकार को ये निर्णय लेने की जरूरत आ पड़ी।
नहीं, निर्णय तो देखिए इनके पास तो इन सारे विषयों के बहुत ही एक्सपर्ट, बड़े एक्सपर्ट बैठे हुए हैं, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
इसमें बहुत सीधा साधा गणित इनका ये है कि बहुत सारी जगहों पर जिस तरीके से प्रभाग रचना की गई है, जैसे नवी मुंबई का ही उदाहरण लेते हैं ना, तो नवी मुंबई की प्रभाग रचना के ऊपर साढ़े तीन हजार ऑब्जेक्शन आए हैं।
हम्म हाँ हाँ बिल्कुल हाँ, तीन हजार आठ सौ, तीन हजार तकरीबन चार हजार।
ये कोई छोटी बात नहीं है। तीन हजार आठ सौ जी जी, तो मैंने हाँ लगभग तो तीन हजार आठ सौ ऑब्जेक्शन आना ये कोई छोटी बात नहीं है।
बिल्कुल हाँ।
और ये क्यों हुआ है तो इनके ही महान विकास आघाड़ी के सरकार के एक नेता जो राष्ट्रवादी कांग्रेस के नेता है, उन्होंने ऑन एयर इन पब्लिक बोला, ऑन रिकॉर्ड बोला हुआ है कि महानगर पालिका के वो अधिकारी जिनको ये सारी रचना की जिम्मेदारी दी हुई थी, वो रात को डेढ़ दो बजे किसके घर में बैठकर ये सारी रचना करते हैं, तो पालक मंत्री के घर पर ये जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
ये जितेंद्र आव्हाड जी ने स्वयं कहा हुआ है।
हम्म
यानी कहीं ना कहीं ये सारी उलटफेर करने के चक्कर में गड़बड़ियां हुई है, ये इनके मंत्री खुद बोल रहे हैं।
हम्म
और दूसरी चीज, अगर हम साढ़े बारह लाख मतदार संख्या लेते हैं नवी मुंबई की, उसकी में अगर आपको एक सौ बाईस वार्ड और इकतालीस प्रभाग बनाने हैं तो एक प्रभाग जो है वो अट्ठाईस हजार का आता है, एवरेज आता है वो, ठीक है।
तो एवरेज जो आता है। बिल्कुल।
उसमें पांच परसेंट दस परसेंट वेरिएशन ले लीजिए आप, लेकिन आपके कुछ वार्ड जो प्रभाग जो है वो बत्तीस हजार के बन गए, यानी बत्तीस हजार यानी बीस परसेंट से ऊपर का वेरिएंस, और कुछ प्रभाग जो है वो चौबीस हजार और पच्चीस हजार के बने हुए हैं, यानी बत्तीस हजार बनाने के लिए आपने यहाँ के निकाल के वहां डाल दिए।
हम्म हम्म ऊपर के हो गए, हाँ बिल्कुल। हम्म
इस तरीके की गड़बड़ियां की क्यों की गई है? क्योंकि अपने कैंडिडेट जो है ना उनको ये एक तरीके से अपने मतदार खींच लेना, इस तरीके की रचना ये इनके दिमाग में थी और ये कहीं ना कहीं बैठकर सारा सेटलमेंट किया हुआ है।
हम्म।
क्या है समस्या, कौन है जिम्मेदार? नगर सेवक, अधिकारी या सरकार? वार्ड परिक्रमा में खुलेगा भ्रष्टाचार का राज, जब बुलंद होगी आम जनता की आवाज।
नगर सेवक को तो कभी नहीं देखा।
नगर सेवक का भी काम है कि वो यहाँ के उसके नगर में देखे। डेवलपमेंट तो कहीं पे नजर नहीं आ रहा है।
काम बहुत किया है उन्होंने।
वार्ड परिक्रमा पोल खोल।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा और बहुत जल्द मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं गीत, गजल और कविताओं का एक अनूठा कार्यक्रम जिसका नाम है वाह जी वाह। यदि आपकी लेखनी में है दम तो टीवी वन इंडिया पर आपको दिखाएंगे हम। तो फिर देर किस बात की, आज ही रजिस्टर कीजिए अपना नाम और अपने साहित्य को दीजिए एक नया मुकाम। नवोदित शायरों और कवियों का अपना मंच वाह जी वाह। रजिस्ट्रेशन के लिए नीचे लिखे नंबर पर संपर्क करें।
शिवसेना के एक जिलाध्यक्ष ने भी अपने वार्ड में खामियां जो हुई हैं, दो प्रभाग जो है चार किलोमीटर दूर कर दिया गया, उन्होंने भी सवाल उठाया। मैं सर दोबारा उस चीज को समझना चाहता हूं कि जो ये निर्वाचन विभाग का अधिकार राज्य सरकार ले रही है कि वो अब अपने हिसाब से ओबीसी का जो मैनेजमेंट है वो कोटे का करेगी, ये कितना फिजिबल आपको लगता है, कितना व्यवहारिक लग रहा है कि ये सही तरीके से होगा और इसका जो न्याय है वो ओबीसी समाज को मिलेगा, या ये सिर्फ एक छलावा है टाइम खींचने का एक तरह से?
नहीं, मुझे अगर आप पूछेंगे तो ये सिर्फ इनकी स्ट्रेटेजी है, ये प्रॉपरली स्क्रिप्टेड स्ट्रेटेजी है कि ऐसे करेंगे, फिर तीन महीने बाद न्यायालय का ये रिजल्ट आएगा, फिर हम ये पैंतरा फेंकेंगे, फिर चार महीने बाद और कुछ विषय आएगा उसमें ये पैंतरा फेंकेंगे, और इनको कोई चुनाव करना नहीं है।
हम्म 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 हम्म
एडमिनिस्ट्रेटर बैठने से इनका कोई नुकसान होता नहीं है।
नुकसान हो नहीं रहा है, बिल्कुल।
आज भी नवी मुंबई का अगर हम देखेंगे तो नवी मुंबई में अभिजीत बांगर जी आयुक्त है, एडमिनिस्ट्रेटर है, उनके पास पालक मंत्री आकर बैठते हैं, उनके पास अजीत पवार जी आकर बैठते हैं, उनके पास जितेंद्र आव्हाड जी आकर बैठते हैं, कांग्रेस के भी नेता लोग आकर बैठते हैं।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो इनके सारे काम सेट हो रहे हैं, इनको कोई इसमें नुकसान नहीं हो रहा है, सिर्फ लोकशाही ध्वस्त हो रही है, ये इनको समझ में नहीं आ रहा। और नवी मुंबई की जनता और महाराष्ट्र की जनता इसको देख रही है और समय आने पर इसका जवाब इनको सही रूप से मिलेगा।
हम्म
ये इनको आज समझ में नहीं आ रहा, लेकिन जब कभी चुनाव होंगे तो समझ में आएगा।
निगम साहब, एक सवाल यहां पर उठता है कि जैसा आप कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं लोकतंत्र लोकतांत्रिक व्यवस्था का खून हो रहा है, तो आपकी पार्टी उसके विरोध में न्यायालय तक क्यों नहीं जाती, क्या वजह? क्योंकि आपके जो पूर्व मंत्री हैं, जो विधायक हैं गणेश नाइक जी, उन्होंने भी इस बात को बहुत गंभीरता से उठाया था, कमिश्नर से यहां तक कि तू तू मैं मैं की स्थिति आ गई, इसके बावजूद भी कानूनी रास्ता क्यों नहीं बीजेपी अपना रही? कहां कहीं कोई अड़चन है क्या कि कानून के, के रास्ते से जाने से इसमें और विवाद बढ़ेगा और लंबा खींचेगा चुनाव?
नहीं नहीं, हमने तो पूरी तैयारी की थी और हमने तो ओपनली डिक्लेयर भी कर दिया था कि हम आ, आ, कानूनी लड़ाई के लिए जाने वाले हैं। लेकिन इसमें आप मजे की बात आपको बताता हूं सुधीर जी, जिस दिन प्रभाग रचना अनाउंस हुई उस दिन शाम को शिवसेना पार्टी की तरफ से माननीय उच्च न्यायालय में कैविएट दाखिल किया।
हम्म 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 अच्छा।
अभी आप मुझे बताइए, कि आपको कैविएट दाखिल करने की क्या आवश्यकता है, चोर की दाढ़ी में तिनका।
हम्म सत्तारूढ़ दल को। हम्म हम्म हम्म
क्योंकि अगर गड़बड़ियां हुई है और उसके अगेंस्ट न्यायालय में जाना है तो हमारा तो दावा चुनाव आयोग के अगेंस्ट होगा ना, तो शिवसेना का इसमें क्या रोल है?
बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म
क्योंकि आपने कहीं ना कहीं एक मराठी में बोलते हैं, कहावत है कि मी खीर खाली तर बूढ़ घाघरी, कहीं ना कहीं आपको लगता है कि मैंने खीर खाई है, इसके लिए कहीं ना कहीं उसका मुझे खामियाजा भुगतना पड़ेगा, तो पहले जाके हमने कैविएट दाखिल कर दी ताकि हमारा भी जो कहना है वो हमको रखने की पूरी गुंजाइश रहे और शायद कहीं ना कहीं उसका ठीकरा शिवसेना पार्टी पर न फूटे, इसके लिए आपने जाके कैविएट दाखिल कर दिया।
हम्म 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 भुगतना पड़ेगा, बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म बिल्कुल।
और आप यही बात बीजेपी ने दावा क्यों नहीं डाला, तो ये चीजें जैसे ही बाहर आई, साढ़े तीन हजार आठ सौ ऑब्जेक्शन आए, तो इनका ये निर्णय जो था उसकी हिलचल मंत्रालय में शुरू हो गई थी।
हम्म हम्म बावन का, हाँ। हम्म हम्म
तो जब ये सारे खारिज ही होने वाले हैं तो फिर न्यायालय की प्रक्रिया में अन्य अननेसेसरी क्यों उलझे, तो ये बात तो हमें इतनी तो समझ में आती है।
बिल्कुल। हम्म हम्म अब आपको क्या लगता है कि क्या चुनाव वाकई अब इतने दूर टल जाएंगे कि अब अब तो जनता का मूड भी बदल गया है, कार्यकर्ता थक गए हैं काम करते हुए, आपको नहीं लगता कि सरकार के निर्णय से असमंजस की स्थिति पहली बार इस तरह से हो गई?
साहब ऐसा है ना कि एक तो दो साल आपने पूरी प्रक्रिया को खींच लिया, जो हमारे प्रत्याशी थी थे वो भी थक गए, यानी अब चुनाव होगा तीन महीने में होगा, छह महीने में होगा, ये सारी चीजें करके।
हम्म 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 बिल्कुल।
मैं आपको दूसरी बाजू बताता हूँ, चुनाव लग भी गए ना तो भी मेरा दावा मेरा दावा यह है कि महाराष्ट्र के माननीय मुख्यमंत्री नवी मुंबई में सभा लेकर लेने के लिए अगर आते हैं तो वो क्या बताने वाले हैं जनता को?
हम्म हम्म हम्म
ये बताएंगे कि एक लाख चौवालीस हजार मौतें मेरी वजह से हो गई, ये बताएंगे कि किसानों को किसानों के लिए कुछ विशेष करने का मैंने दावा किया था और मैं कुछ भी नहीं कर पाया ढाई साल में, ये बताएंगे कि एक भी नई योजना, एक योजना आप बताइए।
हम्म हम्म
महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे सरकार ने एक नई योजना ढाई साल में शुरू की होगी तो वो आप बताइए। मराठा आरक्षण की वाट लगाई, ओबीसी आरक्षण की वाट लगाई, यहां तक कि जहां पर प्राकृतिक आपदाएं आए वहां पर जिन किसानों का नुकसान हुआ है ऐसे लोगों को नुकसान भरपाई एक रुपया नहीं मिला है।
हम्म और नुकसान भरपाई भी नहीं।
कोकण का हाल देखिए साहब, बीस बीस साल तक लगते हैं पूरे पेड़ को नारियल के खड़ा करने के लिए, और आप उनको दस दस पेड़ों का बारह सौ रुपया और चौदह सौ रुपया भरपाई देंगे।
बिल्कुल।
तो इतना बेशरम ये सरकार हो गई है। और दूसरी चीज ऐसी है ना कि इन्होंने जो सारी गड़बड़ियां करके रखी हुई है ना, उसको संवारते संवारते इनका चौबीस घंटा जा रहा है, आज इनकी नींद नहीं पूरी हो पा रही है। तो ये सारी चीजों के लिए कहाँ हम उलझे, इसी चीज में ये लोग पड़े हुए हैं और मुझे नहीं लगता कि आगे भी ये लोग कोई चुनाव करने के मूड में है।
अभी तो हालिया जो एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें नगर विकास मंत्री, उन्होंने तो बहुत बड़ा दावा किया, उन्होंने प्रकल्पग्रस्तों के गर्जे पोटी बनाए घरों के लिए नया जी आर निकाला। आपको लगता है कि ये सारी चीजें कहीं ना कहीं उस डैमेज कंट्रोल के लिए चल रही?
अरे साहब, ऐसा है ना कि देखिए, तीन चीजों का ये अभी पिछले एक महीने में अगर देखेंगे तो इन्होंने बेलापुर में जेटी का उद्घाटन किया, ठीक है।
हम्म जेटी का उद्घाटन किया, हाँ हम्म हम्म
ये जेटी किसने बनाई साहब, इसको पैसा किसने दिया है?
हम्म
ये सागर माला प्रोजेक्ट जो माननीय नितिन गडकरी नितिन गडकरी जी के अंडर आता है, उन्होंने ये सारा प्रोजेक्ट बनाकर उस प्रोजेक्ट के तहत एक वाटरवे का विजन बनाया है और इस विजन के तहत ये सारा क्रियान्वयन हुआ और उसके चलते ये जेटी यहाँ पर बनी हुई है।
सेंट्रल गवर्नमेंट की, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। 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 हम्म हम्म
लेकिन आ, क्या बताया अभी इनको नेताओं को इतनी भी बात समझ में नहीं आती है कि सारे चल, चले गए वहां क्रेडिट लेने के लिए।
हम्म हम्म
कोई दिक्कत नहीं है, जनता सब देख रही है, ठीक है ना।
हम्म हम्म
ये ढाई एफ एस I वाला और ये जो ढाई सौ ढाई सौ स्क्वायर फीट वाला जो अभी गावठान का जो मुद्दा है, ये हमारी माननीय विधायक मंदा म्हात्रे जी ने कई बार हाउस में उठाकर देवेंद्र जी के पास इसका सारा डॉक्यूमेंटेशन करवा के रखा हुआ था।
यूडीसीपीआर, ये गौठान गौठान विस्तार, हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म
सिर्फ कुछ तकनीकी चीजें बाकी थी, इसके लिए वो रुका हुआ था और इन्होंने बस चलती ट्रेन में चढ़ गए।
हम्म बहुत सारे प्रकल्पग्रस्त सवाल उठा रहे हैं कि भाई क्लियरली गाइडलाइंस जारी कीजिए तब जाके पता चलेगा, नहीं तो ये दो हज़ार दस और दो हज़ार बाईस के कोई जी आर में कोई डिफरेंस नहीं है। आपने क्या स्टडी की है इस पे?
बस यही चीजें हैं कि देना नहीं है, खाली देने का आ, मतलब बोलते हैं ना कि उसका ढोल पीटना है, तो ढोल पीटने का काम चल रहा है, ठीक है।
हम्म दिखावा है। हम्म हम्म
बाकी इसमें से कुछ होना जाना है नहीं, क्योंकि इन्होंने इनका इनकी प्रवृत्ति नहीं है सामान्य लोगों के समस्याओं को सही तरीके से सुलझाना, ये महाविकास आघाड़ी सरकार की प्रवृत्ति नहीं है।
हम्म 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 हम्म
और ये जो सारा छलावा रखा हुआ है ना, इसमें से भी कोई चीज उभर कर आने वाली नहीं।
एक जो सवाल बीच में कई लोग उठा रहे थे, मैं आपसे उसके ऊपर आपकी राय जानना चाहता हूं। शिवसेना का मानना है कि जब तक बी एम सी चुनाव नहीं हो जाता है तब तक दूसरे चुनाव ना होने पाए, क्योंकि शिवसेना का जो सबसे बड़ा जो प्राण अगर कहीं अटका हुआ है तो वो बी एम सी में है, और शायद शिवसेना इस बात से डरी हुई है कि पहले इसको निपटाओ दूसरे में मत उलझो। आपको लगता है क्या कि ये इसी डर के कारण शिवसेना दूसरी जगह पर अपना हाथ पांव नहीं मारना चाहती?
साहब आपको एक बात बता देता हूं, शिवसेना की सत्ता मुंबई महानगर पालिका से दो हज़ार सोलह में ही गई थी, क्योंकि शिवसेना को मिले थे अट्ठासी सीट और बीजेपी को मिले थे चौरासी सीट।
हम्म हम्म चौरासी, हाँ बिल्कुल।
बीजेपी महाराष्ट्र में केंद्र में सत्ता में थी, चार पांच दस उम्मीदवार या सपोर्ट के सीट्स मिलना कोई बड़ी बात नहीं थी।
हम्म बड़ी बात, बिल्कुल, हाँ।
लेकिन हमारे माननीय तब के मुख्यमंत्री देवेंद्र जी और हमारे हमारे पंतप्रधान माननीय मोदी जी, ये बहुत बड़े दिल के लोग हैं।
हम्म
इन्होंने इस बात का विचार किया है कि नहीं, शिवसेना हमारा बहुत समय से मित्र पक्ष है, उनकी सत्ता यहाँ रहना हमारे लिए अच्छी बात है, इसके चलते इन्होंने ये चीज छोड़ दी। नहीं तो हमारे नेताओं का आग्रह था कि उसी समय हमने सत्ता लेनी, लेनी चाहिए थी। ठीक है, तो ये इसकी पार्श्वभूमि है। और आज जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के सारे विषयों को लोगों से दाद मिल रही है, यानी कल का माननीय देवेंद्र जी का विधानसभा में जो भाषण हुआ है और जिस तरीके से उन्हें उन्होंने ये सत्ताधारियों के पर निकाल दिए है ना, इसके बाद तो अभी इनको लगता नहीं कि शिवसेना को कोई वहां चाहेगा। यानी मराठी वोट के ऊपर इतने सालों से शिवसेना ने एक तरीके से अपनी सत्ता बनाई रखी थी, वो मराठी वोट भी अभी इनके साथ है कि नहीं, ऐसा संभ्रम का वातावरण निर्माण हो गया। और इसी के चलते आदित्य ठाकरे, एकनाथ शिंदे, संजय राउत ये जाकर वहां उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ी बड़ी भाषण में कहते हैं कि हिंदी भाषिक भी हमारे दोस्त और मित्र है, जिनका विरोध ये सालों से करते आ रहे हैं। तो ये समय, ये नौबत अभी इन पे आ गई है। तो इनको इनके पास कोई स्पष्टता नहीं है। और आप देखना कि मुंबई महानगर पालिका के चुनाव भी ये लोग अगर पहले लगाते हैं तो इनकी सबसे बड़ी भूल होगी, क्योंकि मुंबई में ही भारी मार्जिन से बीजेपी वहां जीतने वाली है।
इस चुनाव के दूर होने से सारे जो विकास के काम हैं वो निश्चित तौर पर इस सरकार के इस निर्णय की वजह से थम गए हैं।
नहीं, बिल्कुल ही, क्योंकि क्या है कि हमारे यहाँ का जो लोकशाही का फैब्रिक है ना, स्ट्रक्चर है ना, वो तो पूरा ध्वस्त हो गया है। क्योंकि अकेला आदमी है वहां पर बैठा हुआ, आयुक्त जिसको प्रशासक बनाकर बैठा हुआ है, वो अकेला सारे निर्णय लेते जा रहा है। यानी उसको उसके ऊपर कोई कंट्रोल, कोई अंकुश नहीं, कोई कंट्रोल नहीं। महासभा है, महासभा में बैठकर सारी चीजों की चर्चा होती है, लोगों के प्रश्न जो है वो प्रतिनिधियों के माध्यम से उस महासभा में उठाए जाते हैं, आवश्यकता क्या है इसके बारे में चर्चा होती है, फिर माननीय आयुक्त जी उसके ऊपर निर्णय करके आगे बढ़ते हैं। लेकिन यहाँ पर अभी पिछले दो साल से ये सारी चीजें चल रही है कि एक तरीके से लोकशाही को खत्म करना, इसी दिशा में अभी ये महाविकास आघाड़ी सरकार जा रही है। और उसका उसके वजह से निश्चित ही यानी नवी मुंबई महानगर पालिका ये इतना बड़ा क्षेत्र है और इतने अच्छी अच्छी तरीके से इसको मैनेज कर कर लिया था कि पिछले पच्चीस सालों से, वो सारी चीजों को ध्वस्त करने का काम ये प्रशासक के माध्यम से महाविकास आघाड़ी सरकार कर रही है। इसका आपको एक अच्छा उदाहरण बता देता हूँ। नवी मुंबई महानगर पालिका में पिछले एक साल से सी सी टी वी कैमरा का एक टेंडर चल रहा है। ये टेंडर तीन बार कैंसिल हो चुका है।
अच्छा,
क्यों कैंसिल हुआ है? क्योंकि पहली बार जब टेंडर निकाला इन्होंने तब इनको खाली एक ही रिस्पॉन्स आया।
अच्छा।
और एक रिस्पॉन्स क्यों आया? क्योंकि वो रिस्पॉन्स जो था, वो बिडर जो था वो किसी मंत्री का रिश्तेदार था और एक ही टेंडर आने के वजह से उसको आगे नहीं बढ़ा पाए, कैंसिल करना पड़ा।
अच्छा, कैंसिल करना पड़ा, बिल्कुल। हम्म हम्म
दूसरी बार जब टेंडर आया तो बाकी दो लोग आ गए, तीन टेंडर दिखाए इन्होंने, बिडर दिखाए, लेकिन जो बाकी जो दो बिडर थे वो बोले नहीं नहीं भाई हमको तो खर्चा आएगा, तो इन्होंने एक सौ तीस के कर दिए एक सौ तैंतालीस।
हम्म। अच्छा।
तो ये तैंतालीस करने के बाद इसमें टेक्निकल बिड या डिस्कशन जो था वो नहीं कर पाए, तो उसके वजह से वो टेंडर बंद करना पड़ा, कैंसिल करना पड़ा।
हम्म
अभी सुधीर जी आप देखेंगे कि ये टेंडर बढ़ बढ़ के दो सौ चौवालीस करोड़ का हो गया है।
हम्म हम्म
इसके ऊपर अभी मीडिया में चर्चा है कि यानी प्रशासक जो है ना, वो प्रशासक किस तरीके से काम कर रहा है, अपने आकाओं को खुश रखना, यही एक एजेंडा ये प्रशासक और ब्यूरोक्रेट चलाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
बाकी जनता से और जनता की भावनाओं से और लोकशाही से इनका कोई लेना देना नहीं है।
हम्म
आप सत्ता में है, ढाई साल में है, आपने क्या किया नवी मुंबई की जनता के लिए? एक चीज बताइए ना।
हम्म।
ऐरोली काटई का वो अंडरग्राउंड टनल है, एलिवेटेड रोड है, शीलफाटा का टनल है, उसका आप ये करने जाते हैं।
एलिवेटेड रोड।
अरे भाई वो तो देवेंद्र जी जब मुख्यमंत्री थे तब पास हुआ है, आपके खासदार है अभी सात साल से है खासदार, सांसद है, वो क्या कर रहे हैं?
हम्म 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 हम्म
उनका एक एक प्रोजेक्ट बताइए जो माननीय सांसद जी ने नवी मुंबई के लिए लाया है।
हम्म हम्म हम्म।
वो दीवा का रेलवे स्टेशन की बात करते, दीघा का, वो भी कहीं दिख नहीं रहा है।
वो तो दो हज़ार नौ से बन रहा है, आज तक नहीं बन।
कब कब आएगा वो रेलवे स्टेशन? सिर्फ एक कहीं रेलवे स्टेशन पर एलिवेटर लगा दिया, उसका उद्घाटन कर दिया, वही दिखा दिया, कहीं जिम बना दी, उसका उद्घाटन। भाई आप सांसद है, सांसद यानी कितने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आप ला सकते हैं।
हम्म
और नवी मुंबई जैसे एक एक फ्यूचरिस्टिक सिटी जिसको कहते हैं ना, जहां पढ़े लिखे लोग हैं, अच्छी जनता है, आपके नए नए इनोवेटिव चीजों को रिस्पॉन्स देने वाले लोग हैं, वहां पर आपने दिमाग लगाकर नई चीजों को टेक्नोसिटी बनाने के लिए टेक्नोलॉजिकली कुछ एनहांस चीजों को, आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में इतना सब चल रहा है, कुछ सोचिए ना, आप दिमाग चलाएंगे तो ही।
हम्म। वो तो बोलते हैं जेट्टी उन्होंने ही बनवाया, उन्हीं के प्रयास से बन रहा है, बनी जेट्टी।
वो तो मैं जवाब दे चुका हूँ, सागरमाला प्रोजेक्ट तो नितिन गडकरी जी उसका ब्यौरा ले चुके थे और उनके पैसों से ही वो बना हुआ है। तो ये सारी चीजों का दूसरा का श्रेय लेना बहुत आसान है, लेकिन आपने क्या किया सात साल में, इसका तो ब्यौरा कहीं ना कहीं, मतलब हमारा एक वार्ड का नगर सेवक जो है ना, वो भी हर साल अपना कार्य अहवाल छापता है, दस पंद्रह बीस पेज का।
हम्म हम्म। छापता है बिल्कुल। हम्म
अरे आप सांसद है, इतने छह विधानसभा क्षेत्र है आपके पास, इतना बड़ा क्षेत्र है, तो आपने क्या काम किया? कभी तो कार्य अहवाल छपवाइए और मीडिया को दीजिए, भले हमें मत दीजिए, हम विरोधी पार्टी के हैं, मीडिया को दीजिए ना, आपने क्या रिजल्ट दिया है लोगों को वो तो बताइए।
हम्म हम्म।
और मैं मतलब दोनों बार वो भारतीय जनता पार्टी के साथ युति सहयोग से जीते हुए और मैं तो दावे के साथ कह रहा हूँ कि उनके लिए तो मैंने जी जान लगाकर दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस दोनों बार काम किया हुआ है, तो मेरा तो ये अधिकार है बोलना उनके लिए।
सहयोग से जीते हैं। हम्म बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें समय दिया। और जैसा कि आप सुन रहे थे बीजेपी के I T cell के स्टेट हेड सतीश निकम साहब को इन सभी मसलों को लेकर आपने साफगोई से जवाब देने की कोशिश की और आपने सांसद के कामकाज पर भी आपने गंभीर सवाल उठाए कि उन्हें अपने पांच सात सालों के कार्यकाल का कार्य अहवाल उनको सादर करना चाहिए, पेश करना चाहिए। जब उनसे मुलाकात होगी तो हम निश्चित तौर पर आपका सवाल उनसे भी पूछेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने क्या काम किया। लेकिन जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो नवी मुंबई महानगर पालिका चुनाव टल गया है, अभी फिलहाल तीन महीने के लिए राज्य सरकार का कहना है कि उसे टाला गया, हो सकता है ये छह महीना टल जाए और, और संभावना ये भी दिख रही है कि ये चुनाव अगले साल या इस साल के आखिर तक नवंबर अक्टूबर नवंबर तक हो सकते हैं। लेकिन इतना तो तय है कि जिस तरह से इन चुनावों को लेकर तारीख पर तारीख तारीख पर तारीख बदलती जा रही है, तो इससे कार्यकर्ता जो राजनीतिक हैं और जनता दोनों के मन में इस सरकार के निर्णयों को लेकर एक असमंजस की स्थिति बन गई कि आखिर सरकार चुनावों से पीछे क्यों भाग रही है। हम उम्मीद करते हैं कि सरकार इस पर गंभीरता से सोचेगी। आज की बातचीत में बस इतना ही। अगली बार हम फिर किसी नए मुद्दे के साथ दोबारा आपसे रूबरू होंगे। तब तक दीजिए हमें इजाजत, लेकिन आप देखते रहिए खबरों का नया अड्डा टीवी वन इंडिया। नमस्कार।
नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए टीवी वन इंडिया लाइव को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।